आज की ये रेसिपी बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। इससे बच्चे का दिमागी विकास भी अच्छा होगा और बच्चे का वज़न भी तेज़ी से बढ़ेगा। इसको बनाने के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ का एप्पल लिया है। इसके छिलकों को मैं निकाल रही हूँ। छिलका मैंने निकाल दिया है और छिलके को निकालने के बाद आ, मैं एक मीडियम साइज़ की गाजर ले रही हूँ। इसके अभी छिलका निकाल दे रही हूँ और उसके बाद इन दोनों को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। कट कर लिया मैंने। उसके बाद मैंने एक बाउल लिया है। इसमें दो काजू मैं ले रही हूँ और इसमें मैं दो बादाम ले रही हूँ और उसके बाद मैं इसमें एक खजूर ऐड कर रही हूँ। खजूर के बीज को मैं निकाल दे रही हूँ। बीज निकाल दिया मैंने और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, उसको 10 मिनट के लिए रख दे रही हूँ। उसके बाद मैं एक पैन में मैंने एक चम्मच घी लिया है और उसमें मैं टू टेबल स्पून Oats डाल रही हूँ। Oats डालने के बाद इसको थोड़ी देर तक अच्छे से भून लेना है, जिससे इस बहुत अच्छी सी स्मेल आने लगेगी और इसको लगभग एक से दो मिनट तक भून लेना है। और उसके बाद मैं ये जो एप्पल और कैरेट था उसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है और जो ड्राई फ्रूट थे वो भी ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं इसमें एक कप दूध डाल रही हूँ और लगभग आधा कप पानी डाल रही हूँ। अगर बच्चा एक साल से छोटा है तो आप काउ मिल्क का यूज़ ना करें। अगर बच्चा एक साल से छोटा है तो आप फार्मूला मिल्क का यूज़ कर सकती हैं या तो सिर्फ पानी बनाएं। बच्चा एक साल से ऊपर का है तो आप काउ मिल्क ले सकती हैं। अब इसको गाढ़ा होने तक पकाना है। इसको खूब अच्छे से गाढ़ा हो जाने देना है, थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहना है। अब देखिए ये गाढ़ा हो गया है तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर रही हूँ और उसके बाद गैस को ऑफ़ करने के बाद मैं इसको एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। इस जार में मैं सब डाल दे रही हूँ और उसके बाद इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। और उसके बाद ये देखिए अब ये तैयार है। इससे आपका बच्चा बहुत जल्दी मोटा हो जाएगा।